बिहार में पंचायत चुनाफ के बीच स्टार प्रचारों का तड़का लगने लगा है इसी कड़ी में भोजपूरी की लोक्रिय गाई का देवी भी सुमवार को बरारी प्रखंड के बाडी नगर पंचायत में पहुँची वहां उन्होंने अपनी महिला मित्र के लिए चुनाफ किया और साथ ही लोगों से अपील की कि वो रितु कुमारी को वोट करे आपका बता दे कि देवी ने अपनी सहेली रितु कुमारी के लिए प्रचार किया और साथ ही लोगों से कहा कि वो विकास के मुद्दे पर वोट करें उन्होंने कहा कि रितु पंचायत समिती सदर से प्रत्याशी हैं प्रचार करने गई देवी ने वहाँ लोक आस्था महापर्व छट का भी गाना गाया महौल को देखती हुए उन्होंने छट से जुड़ा कई गाना महाँ गाया और वादा किया कि अगर उनकी मित्र पंचायत समिती पत से जीत जाती है तो वो प्रखंट प्रमुक बनने के बाद वहाँ फिर से आएंगी उनके दोस्त के प्रखंट प्रमुक बनने के बाद वो इस गाउं में फिर से आएंगी और एक बार फिर से आकर एक बड़ा कारेक्रम भी करेंगी बता दे कि छट पूजा में देवी की गीत लोगों को खुब पसंद आती है और देवी की गीत लोगों को लुभाती भी है खासतोर पर बिहार में इनकी खुब बाते होती है और इनको खुब पसंद किया जाता है हाला कि ये देखने वाली बात होगी कि भोचपूरी गायका के सुरीली आवाज वोटरों पर कितना असर कर पाईगी सबसे पहले तो पुर्वी बाड़ी जो नगर है उनके सभी जो यहां की नगरवासियों है उनको मैं नमस्कार करूँगी और मैं इसलिए पहुंची हूँ क्योंकि मेरी बहुत अच्छी फ्रेंड और बहुत हमारा रिष्टा है विकुत कि मारी चीसे और इनके हस्मेंट से भी और जब मुझे लगा कि ये चुना उलड नहीं है तो मैंने का इनकी सपोर्ट पर आना चा है तो इसलिए मैं इनके सपोर्ट में आई हूँ रितु कुमारी जी का और इनका जो चाफ है वो कंगा चाफ है तो मैं अपने सारी जो यहां के जनता तो बहुत ही सर्वोपरी है जनता से ही अपील करना चाहूँगी कि कंगा चाफ को आप लोग डेफिनिटली सपोर्ट करे और भारी मतों से हमारी जो जितु कुमारी जी है इंको विजयी बनाए और मुझे बहुत खुशी होगी और मैं जब इनका जीत होगी तो उसके बाद मैं डेफिनिकली आप लोग के लिए शो भी करना चाहूँगी कि मैं जानती हूँगे मारे बहुत सारी फैंस है जब मैं इवन दर्भंगा से यहां तक कई जगर रास्ते में लोग मुसे मिले और काफी लोगों ने प्यार दिया तो मैं यहां की जन्ता को अपनी करब से भी बहुत-बहुत धनेवा देना चाहते हूँ कि मेरे गानों को लोग सुनते हैं प्यार देते हैं और बाकी बस इतना ही कहन चाहेंगे कि जो कंगा चात है और तो कुमारी जी को भरपूर आप लोग वोट करें और भारी मत उससे विजह बनाएं